हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। आज के जो हमारे ऑब्जेक्टिव है वो क्लास प्लस ट्वेल्व के क्वेश्चन है, जो प्लस ट्वेल्व के एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं प्रीवियस ईयर में और हमारे एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप इसमें से कई क्वेश्चन देखेंगे जो L T, T G T, P G T में आ चुके हैं। तो ये सबके लिए है, चाहे वो एलेवेंथ में हो, टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो या L T, T G T, P G T, सब किसी की भी तैयारी कर रहा है Home science सब्जेक्ट से, तो ये सबके लिए है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक, एक शेयर एंड एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करने के लिए तो please one like, one share and one subscribe ज़रूर कीजिए, ताकि मैं ऐसे ही आपके लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाते रहूँ। आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है। जब तक मैं क्वेश्चन ऑप्शन पढ़ रही हूँ, आप चाहे तो अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और लास्ट पे मूल्यांकन कर सकते हैं कि आपके खुद के कितने सही हुए हैं। और आज के जो क्वेश्चन है किसी एक टॉपिक से नहीं है, सारे Home science के हमारे जितने भी टॉपिक हैं सारे टॉपिक से चार से पाँच, पाँच से सात क्वेश्चन लाए गए हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, संतुलित आहार के पोषक तत्वों में कौन सा तत्व सम्मिलित नहीं है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण या पोषण। तो संतुलित आहार के पोषक तत्वों में कौन सा तत्व सम्मिलित नहीं है? तो हमारा आंसर होगा पोषण। संतुलित आहार के पोषक तत्वों में कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो पोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोषक तत्वों का वर्गीकरण निम्न में से किस आधार पर किया जाता है? प्राथमिक आवश्यकताओं के आधार पर, शरीर निर्माणक पोषक तत्वों के आधार पर, जलवायु परिवर्तन के आधार पर, आंतरिक ऊर्जा प्राप्ति के आधार पर। तो पोषक तत्वों का वर्गीकरण निम्न में से किस आधार पर किया जाता है? तो आंसर है बी, शरीर निर्माणक पोषक तत्वों के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किशोरावस्था में लड़के एवं लड़कियों को क्रमशः कितनी कैलोरी की ऊर्जा की आवश्यकता होती है? 2650 से 2080 कैलोरी ऊर्जा, 2250 से 2600 कैलोरी ऊर्जा, 2600 से 2800 कैलोरी ऊर्जा और 2400 से 2800 कैलोरी ऊर्जा। तो किशोरावस्था में लड़के और लड़कियों को क्रमशः कितनी कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है? तो वो है 2650 से 2080 कैलोरी ऊर्जा।
सॉरी, इसमें एक क्वेश्चन और था, रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो इसका आंसर आप लोग ने देख लिया और मैंने ये क्वेश्चन पहले भी करा रखा है, ये विटामिन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिसंचरण तंत्र का प्रमुख अंग है फेफड़ा, हृदय, धमनियां एवं शिराएं। तो परिसंचरण तंत्र का प्रमुख अंग क्या है? तो वो है हृदय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर कोशिकाओं में उपस्थित लाल रंग का वर्णक होता है। ये देख रहे हैं आप, क्वेश्चन 2005 में पूछा गया है। कैरेट, कैरोटीन, हीमोग्लोबिन, एंथोसाइनिन या एंथोजेनिथिन। तो हीमोग्लोबिन होगा। रुधिर कोशिकाओं में उपस्थित लाल रंग का वर्णक होता है हीमोग्लोबिन। ये क्वेश्चन 2006 में पूछा गया है और ये 2005 में, साथ में ईयर भी मेंशन किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर का कौन सा भाग ऑक्सीजन को फेफड़े से लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाता है? ये 2011 और 2014 रिपीटेड फॉर्म में आया है ट्वेल्थ के एग्जाम में। रुधिर का कौन सा भाग ऑक्सीजन को फेफड़े से लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाता है? और ये आई थिंक कि टीजीटी में भी आ चुका है और एलटी में भी शायद आया था। रुधिर का कौन सा भाग ऑक्सीजन को फेफड़े से लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाता है? प्लाज्मा, श्वेत रुधिर कणिकाएं, हीमोग्लोबिन या रुधिर प्लेटलेट्स। तो रुधिर का कौन सा, रुधिर का कौन सा, रुधिर का कौन सा भाग ऑक्सीजन को फेफड़े से लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाता है? तो वो है हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हानिकारक रोगाणुओं को नष्ट करना व रंगों रोगों से रक्षा करना कार्य है, किसका कार्य है? ये 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। हानिकारक रोगाणुओं को नष्ट करना व रोगों से रक्षा करना कार्य है, किसका है? लाल रुधिर कणिकाओं का, श्वेत रुधिर कणिकाओं का, प्लेटलेट्स का या फिर हीमोग्लोबिन का। इसका आंसर भी काफ़ी इजी है, श्वेत रुधिर कणिकाओं का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत रुधिर कणिकाओं का कार्य है। ये 2018 में देखिए वही क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछा गया है। श्वेत रुधिर कणिकाओं का कार्य है हानिकारक रोगाणुओं को नष्ट करना, विभिन्न प्रकार के प्रतिविष तैयार करना, शरीर की रोगों से रक्षा करना या उपयुक्त सभी। तो रुधिर कणिकाओं का कार्य क्या है? तो हानिकारक रोगाणुओं को नष्ट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा कौन सा कण रुधिर का कौन सा कण रुधिर जमने में सहायक होता है? ये 2008 और 2013 दोनों में पूछा गया है। रुधिर का कौन सा कण रुधिर जमने में सहायक होता है? लाल रुधिर कण, श्वेत रुधिर कण, प्लेटलेट्स या इनमें से कोई नहीं। तो रुधिर का कौन सा कण रुधिर को जमने में सहायक करता है? तो वो है प्लेटलेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर वर्ग की रुधिर वर्गों की खोज किसने की? ये 2018 में पूछा गया है। रुधिर वर्गों की खोज किसने की थी? वाटसन ने, स्टीफन हॉल ने, मेंडल ने या कार्ल लैंडस्टीनर ने? तो रुधिर वर्गों की खोज कार्ल कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। ये 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि रुधिर संचरण में कौन सा रुधिर वर्ग सर्वग्राही होता है? ये 2005 में पूछा गया है। रुधिर संचरण में कौन सा रुधिर वर्ग सर्वग्राही होता है? ए, ए बी, बी या ओ? तो रुधिर संचरण में ए बी, बी ऑप्शन सही होगा। ए बी रुधिर वर्ग सर्वग्राही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय किस प्रकार की मांसपेशियों द्वारा निर्मित होती है? निर्मित है अनैच्छिक पेशी, ऐच्छिक पेशी या हृदय पेशी या फिर ये सभी। तो हृदय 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 पेशी प्रकार की मांसपेशी द्वारा निर्मित होती है। ये 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रुधिर की शुद्धि किस अंग में होती है? श्वसन नलिकाओं में, आमाशय में, फेफड़े में या हृदय में? तो रुधिर की शुद्धि किस अंग में होती है? यहाँ पे ईयर मेंशन किया हुआ है हर क्वेश्चन के पास, आप देख सकते हैं कौन सा क्वेश्चन किस सन में पूछा गया है। ये देखिए, ये 2002, 2005 और 2007 तीनों में पूछा गया है। तो रुधिर की शुद्धि किस अंग में होती है? तो फेफड़े में होती है। अगर आपको इसका pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहाँ पे आप ज्वाइन कर लीजिए, मेरे हर वीडियो के pdf आपको वहीं मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान व्यक्ति का रुधिर दाब कितना होता है? एक सौ एक सौ दस से अस्सी, एक सौ साठ से नब्बे, एक सौ बीस से अस्सी, अस्सी से एक सौ नब्बे। तो ये सिंपल और इजी है। सी एक सौ बीस से एक सौ अस्सी, एक सौ बीस बट्टे अस्सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुसफुस शिरा में बहने वाला रुधिर होता है। ये 2016 में पूछा गया है। शुद्ध अशुद्ध ए और बी दोनों। तो फुसफुस शिरा में बहने वाला रुधिर होता है वो है शुद्ध।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, श्वसन क्रिया पूर्ण होती है एक चरण में, दो चरण में, चार चरण में या सभी? तो श्वसन क्रिया पूर्ण होती है दो चरणों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का श्वसन अंग नहीं है, तो पहचानना इसमें से मानव शरीर का श्वसन अंग कौन सा नहीं है? नसिका, कंठ, श्वास नली या पटेला? तो मानव शरीर का श्वसन अंग पटेला नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि नाक के छिद्र को कहा जाता है, नाक के छिद्र को क्या कहते हैं? नथुने, नथुने, कुपिकाएं, कंठद्वार या श्वास नली? तो नाक के छिद्र को नथुने कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रास ग्रसनली में, ग्रसनी में भोजन निगलने वाला द्वार क्या कहलाता है? नासा द्वार, अवटु, कंठद्वार या ये सभी? तो ग्रसनी में भोजन निगलने वाला द्वार कंठ, कंठद्वार कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग क्या है? वायु, प्रश्वसन, स्नायु तंत्र या फेफड़ा? तो श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग है फेफड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम से श्वसन क्रिया होती है गहरी, उथली, तीव्र या स्फूर्ति? तो व्यायाम से श्वसन क्रिया गहरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, न्यूरॉन किस तंत्रिका की कोशिका है? पाचन तंत्र की, अस्थि की, तंत्रिका तंत्र की या परिसंचरण तंत्र की? तो न्यूरॉन तंत्रिका तंत्र की कोशिका है। ये देखिए 2011 और 2015 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूरॉन कहते हैं, ये क्वेश्चन भी 2017 में आया है। अस्थि कोशिका को, पेशी कोशिका को, तंत्रिका कोशिका को या रक्त कोशिका को? तो न्यूरॉन कहते हैं तंत्रिका कोशिकाओं को। ये 2017 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अनुमस्तिष्क का कार्य है, अनुमस्तिष्क का कार्य है ग्रहण, गंध ग्रहण करना, स्मृति, दृश्य संवेदनाएं ग्रहण करना या शरीर का संतुलन रखना। ये क्वेश्चन भी 2016 में पूछा गया है। तो अनुमस्तिष्क का कार्य है, अनुमस्तिष्क का कार्य है शरीर का संतुलन करना।
प्र, प्रतिवर्ती क्रिया का उदाहरण है हृदय गति, अमाशय में क्रमाकुचन, तीव्र प्रकाश में पुतली का सिकुचन सिकुड़न, ग्रंथियों की क्रियाएँ। तो प्रतिवर्ती क्रिया का उदाहरण है तीव्र प्रकाश में पुतलियों का सिकुड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन परिधीय तंत्रिका तंत्र की तंत्रिकाएँ हैं? कपालीय तंत्रिकाएँ, रीढ़ की तंत्रिकाएँ, ए और बी दोनों, या स्वायत्त तंत्रिकाएँ। तो कौन सी परिधीय तंत्रिका तंत्र की तंत्रिकाएँ हैं? तो ए और बी दोनों, कपालीय तंत्रिकाएँ और रीढ़ तंत्रिकाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नलिका विहीन ग्रंथि कौन सी है? ये देखिए कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीटेड हुआ है, 2006 में, 2009, 11 और 13 में। नलिका विहीन ग्रंथि कौन सी है? पीयूष ग्रंथि, लार ग्रंथि, अमाशय या हृदय। तो नलिका विहीन ग्रंथि पीयूष ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डायबिटीज किसकी कमी के कारण होता है? 2015 में पूछा गया है। ग्लू ग्लूकैगन, थायरॉक्सिन, इंसुलिन या ये सभी। तो डायबिटीज इंसुलिन की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसका संबंध इंसुलिन निर्माण से है? 2016 में पूछा गया है। पीयूष ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि, अग्नाशय या फिर लाल ग्रंथि। तो किसका निर्माण, किसका संबंध इंसुलिन निर्माण से है? तो वो है अग्नाशय, अग्नाशय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आँख के किस भाग पर वस्तु का स्पष्ट प्रतिबिंब बनता है? ये क्वेश्चन भी 2012 और 14 में पूछा गया है। आँख के किस भाग पर वस्तु का स्पष्ट प्रतिबिंब बनता है? लेंस पर, लेंस पर, पीत बिंदु पर, अंध बिंदु पर या ये सभी। तो आँख के किस भाग पर, आँख के किस भाग पर, किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब, वस्तु का स्पष्ट प्रतिबिंब बनता है? तो वो है पीत बिंदु पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दूर की वस्तु को न देख पाना रोग है। दूर की वस्तु को न देख पाना कैसा रोग है? ये 2017 में पूछा गया है। निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, मोतियाबिंद या इनमें से कोई नहीं। तो दूर की दृष्टि, दूर की वस्तु को न देख पाना कौन सा रोग है? वो है निकट दृष्टि दोष।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक छात्रा मेज पर रखी हुई पुस्तक पढ़ने में कठिनाई अनुभव करती है, परंतु श्याम पट पर लिखे शब्दों को ठीक से पढ़ लेती है। इस दोष को क्या कहेंगे? दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, रंग दृष्टि दोष या इनमें से कोई नहीं? तो वो है दूरदृष्टि दोष, इसे दूर का दृष्टि दोष कहेंगे। ये भी 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि वर्धानता में क्या होता है और ये किसे होता है, ये किस टाइप की बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कान के अंदर, कान के अंदर अंदर अस्थि होती है, ये 2017 में पूछा गया है। मुग्दर, पेरिलिम्फ, एम्पुला या इनमें से कोई नहीं। तो कान के अंदर अस्थि होती है, कौन सी अस्थि होती है? तो मुग्दर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लेंस को दूरदृष्टि दोष में प्रयोग करते हैं? उत्तल लेंस को, अवतल लेंस को या ए और बी दोनों को? तो दूरदृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। 2017 में पूछा गया है। वीडियो अच्छी लग रही है तो please like share and subscribe ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कान की अर्धचंद्रकार नलिकाओं को क्या, नलिकाओं का कार्य है? ज्ञान प्राप्ति करना, शरीर का संतुलन बनाना, सूंघना या इनमें से कोई नहीं। तो कान के अर्धचंद्रकार नलिकाओं का कार्य है शरीर का संतुलन बनाए, बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये देखिए 2012 में पूछा गया। जितने भी क्वेश्चन सबमिट किए गए हैं सब किसी इंटर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के किसी न किसी ईयर के, और जो नहीं पूछे गए वो खुद का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवा विभिन्न स्वाद ग्रहणी करती है, ये 2012 का है। जीवा के अग्रभाग से, जीवा के विभिन्न भाग से, जीवा के पिछले भाग से या जीवा के मध्य भाग से। तो जीवा स्वाद ग्रहण करती है जीवा के भिन्न भिन्न भागों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाह्य मादा जननांगों को निम्नलिखित रूप में कहते हैं। बाह्य मादा जननांगों को सम्मिलित रूप से कहते हैं, क्या कहते हैं? जघनन उत्थान, भगशेफ या प्रकोष्ठ या भग। तो बाह्य मादा जननांगों को सम्मिलित रूप से भग कहते हैं। आंसर नंबर बी सही होगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नर जनन अंगों से संबंधित ग्रंथि है प्रोस्टेट ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि या एपिडिडाइमिस ग्रंथि। तो नर अंगों से संबंधित ग्रंथि है प्रोस्टेट ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नर शुक्राणुओं में किन नलिका, नर नर, नर में शुक्राणु जनन किन नलिकाओं में होता है? अपवाही नलिका, शुक्रवाहिनी में, शुक्र नलिका में या रसखलन नलिका में। तो नर में नर में शुक्राणु जनन किन नलिकाओं में होता है? तो शुक्र शुक्र नलिकाओं में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृषण की अंतराली लीडिंग कोशिकाओं से स्रावित हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन, एफएसएच या पोस्ट पोस्टेस्टेरोन। तो वृषण की अंतराली लीडिंग कोशिकाओं से स्रावित हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन मानव में मादी जनन तंत्र का भाग नहीं है? अंडाशय, गर्भाशय, शुक्रवाहिनी या योनि। तो शुक्रवाहिनी नहीं है, शुक्रवाहिनी नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्राफियन ग्राफियन पुटिक पुटिका पाई जाती है स्तनधारियों के अंडाशय में, लसिका गांठों में, स्तनधारियों के प्लीहा में या मेढक के आमाशय में। तो ग्राफियन पुटिका पाई जाती है स्तनधारियों के प्लीहा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्रामक रोगों का संक्रमण किनके द्वारा होता है? वायु द्वारा, भोजन तथा जल द्वारा, कीटों द्वारा या फिर ये सभी द्वारा। तो इन सभी के द्वारा संक्रामक रोगों का संक्रमण होता है। ये 2010 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डीपीटी का टीका किन रोगों की रोकथाम के लिए लगाया जाता है? सिर दर्द, पैर में सूजन, डिप्थीरिया, कुकुर खांसी या टेटनस या फिर आँख का खुजला दुखना। तो डीपीटी का टीका डिप्थीरिया, कुकर खांसी या फिर टेटनस में लगाया जाता है। अब ये क्वेश्चन देख रहे हैं 2004 और 2006 दोनों में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शरीर के रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को कहते हैं निसंक्रमण, रोग प्रतिरोधक क्षमता, उद्भवन या इनमें से कोई नहीं। तो शरीर के शरीर की रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को रोग प्रतिरोधक क्षमता कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ रासायनिक निसंक्रामक नहीं है? चूना, ब्लीचिंग पाउडर, पोटेशियम परमैंगनेट या जलाना। तो निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ रासायनिक निसंक्रमण का नहीं है? तो वो है जलाना। 2006 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस निसंक्रमण, ठोस निसंक्रमण है फिनाइल, फॉर्मेलिन, डीडीटी या फिर चूना। तो ठोस निसंक्रमण है चूना। 2006 में पूछा गया ये क्वेश्चन, देख सकते हैं आप आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी छोटी माता का रोगाणु कारक है वायरस, जीवाणु, प्रोटोजोआ या इनमें से कोई नहीं। तो छोटी माता का रोगाणु कारक है वायरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किस जीवाणु द्वारा क्षय रोग फैलता है? क्लूकस, बैसिलस, वायरस या फिर अमीबा। तो बैसिलस द्वारा क्षय रोग फैलता है। ये 2003 और 2007 दोनों में पूछा गया है। क्षय रोग के लिए किस चीज़ का टीका लगाया जाता है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। मक्खियों द्वारा कौन सा रोग फैलता है? चेचक, हैजा, टाइफाइड या मलेरिया। तो मच्छरों द्वारा हैजा बीमारी फैलता है। ये भी 2004 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मलेरिया रोग फैलता है चूहे द्वारा, मच्छर द्वारा, मक्खी द्वारा या तिलचट्टा द्वारा। ये भी 2006 और 2011 में पूछा गया है। तो मलेरिया रोग मच्छर द्वारा फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टाइफाइड रोगी को रोग के पश्चात किस प्रकार का भोजन देना चाहिए? तरल, अर्ध तरल, सामान्य या इनमें से सभी। तो टाइफाइड रोगी को रोग के पश्चात सामान्य आहार देना चाहिए। ये भी 2018 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैजा बीमार, हैजा के जीवाणु का नाम है, हैजा के जीवाणु का नाम है 2018 में पूछा गया है। वायरस, विब्रियो कैलोरी, कोमा बैसिलस या फिर साल्मोनेला टाइफी। तो हैजा का जीवाणु का नाम है विब्रियो कॉलेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा रोग दूषित जल से फैलता है? हैजा, मियादी बुखार, अतिसार या ये सभी। तो हैजा दूषित जल से फैलता है, ये भी 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कि पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग हो जाता है? 2013 का क्वेश्चन है। मलेरिया, रेबीज, फाइलेरिया या फिर प्लेग। तो पागल कुत्ते के काटने से रेबीज हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज रोग का कौन सा लक्षण है? उल्टी होना, पानी से डर, दस्त होना या जाड़े से कांपना। तो रेबीज रोगों का पानी से डरना लक्षण है। यह 2010 और 2013 दोनों में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि फ्लैग रोग फैलता है चूहे द्वारा, मच्छर द्वारा या मक्खी द्वारा या फिर तिलचट्टे द्वारा। तो फ्लैग रोग चूहे द्वारा फैलता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। फ्लैग रोग चूहे द्वारा फैलता है और ये 2007 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हिपेटाइटिस सर्वाधिक खतरनाक होता है? B, C, D and G. तो हेपेटाइटिस बी सर्वाधिक डेंजर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से मस्तिष्क में सूजन आने का कौन सा विशिष्ट लक्षण है? मलेरिया, डेंगू, डेंगू का, इंस, इंसेफ्लाइटिस का या पित्त ज्वर का। तो मस्तिष्क में सूजन आने का कौन सा विशिष्ट लक्षण है? इंसेफ्लाइटिस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंदी बस्तियों की उत्पत्ति का उत्तरदायी कारण है निर्धनता, औद्योगिकरण, शहरी मकानों का अभाव या ये सभी। तो ये सभी होंगे गंदी बस्तियों की उत्पत्ति का कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक साधनों का अभाव सर्वाधिक होता है बड़े मोहल्लों में, बड़े उद्योगों में, गंदी बस्तियों में या बड़े नगरों में। तो भौतिक साधनों का अभाव गंदी बस्तियों में सर्वाधिक होता है। गंदी बस्तियों में रहने वाले व्यक्ति वंचित रहते हैं धन से, अच्छे घर से, स्वास्थ्य सुविधाओं से या फिर ये सभी से। तो इन सभी से गंदी बस्तियों में रहने वाले लोग वांछित रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गंदी बस्तियों की मुख्य समस्या है सुविधा, सुविधाओं का न होना, नैतिकता का ह्रास, कुपोषण या फिर ये सभी। तो ये सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंदी बस्तियों का समस्या का समाधान है इन्हें नष्ट कर देना, इनको विकसित ही नहीं होने देना चाहिए, इनके सुधार के अधिक उपाय किए जाने चाहिए, समस्या का समाधान जरूरी नहीं है। तो गंदी बस्तियों का की समस्या का समाधान है इनके सुधार के अधिक उपाय किए जाने चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पर्यावरण कहते हैं, पर्यावरण किसे कहते हैं? प्रदूषण को, वातावरण को या पृथ्वी के चारों ओर के वातावरण को, या उपरोक्त में से कोई ही नहीं। तो पर्यावरण कहते हैं पृथ्वी के चारों ओर के वातावरण को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण के कारण है औद्योगिकरण, वनों की अनियमित कटाई, नगरीकरण, ये सभी। तो वायु प्रदूषण के ये सभी कारण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल प्रदूषण को रोकने के लिए निम्न में से कौन सा रसायन, रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? सोडियम क्लोराइड का, कैल्शियम क्लोराइड का, ब्लीचिंग पाउडर का या पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड का। तो जल प्रदूषण को रोकने के लिए रासायनिक पदार्थ ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाउड स्पीकर की आवाज़ से किस प्रकार का प्रदूषण होता है? वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या जल प्रदूषण। तो ध्वनि प्रदूषण होता है लाउड स्पीकर की आवाज़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण के कारण है वाहनों का हॉर्न, सायरन, लाउड स्पीकर या ये सभी। तो ये सभी होंगे ध्वनि प्रदूषण के कारण। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, ध्वनि प्रदूषण प्रभावित करता है आमाशय को, वृक्क को, कान को एवं यकृत को। तो ध्वनि प्रदूषण कान को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, पाँच जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तुओं के जलने से कौन सी गैस बनती है? तो वस्तुओं के जलने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण के, पर्यावरण रक्षा के लिए, पर्यावरण रक्षा के लिए क्या करना चाहिए? ये 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। पेड़ पौधे उगाने चाहिए, ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत ढूंढने चाहिए, नदियों को साफ रखना चाहिए, उपरोक्त सभी, तो उपरोक्त सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य, लोगों को स्वास्थ्य के सभी पहलुओं से अवगत कहलाती है जन शिक्षा, स्वास्थ्य शिक्षा, भौतिक शिक्षा या इनमें से कोई नहीं। तो स्वास्थ्य शिक्षा कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य शिक्षा में सम्मिलित है पर्यावरण, शारीरिक स्वास्थ्य, सामाजिक स्वास्थ्य या ये सभी। तो स्वास्थ्य शिक्षा में ये सभी सम्मिलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य शिक्षा में सहायक संस्थाएँ मानी जाती हैं, परिवार, विद्यालय, नगर निगम या ये सभी। तो स्वास्थ्य शिक्षा में शिक्षा में सहायक संस्थाएँ ये सभी मानी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवार नियोजन केंद्रों में किस संदर्भ में जानकारी दी जाती है? तो परिवार नियोजन केंद्रों में जनसंख्या वृद्धि संदर्भ में जानकारी दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ का मुख्यालय मुख्य कार्यालय है। यूनिसेफ का मुख्य कार्यालय है, ये 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। पेरिस, न्यूयॉर्क, टोक्यो या हनोई में? तो यूनिसेफ का मुख्य मुख्य कार्यालय न्यूयॉर्क में है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाढ़, भूकंप, चक्रवात आदि सुख आदि सूखा आपदाओं के पीछे निहित कारण है। दैविक प्रकोप संबंधी कारक, पाप में वृद्धि संबंधी कारक, प्राकृतिक कारण या मानव द्वारा पर्यावरण प्रदूषण में वृद्धि संबंधी कारण। तो बाढ़, भूकंप, चक्रवात, सूखा आदि आपदाओं के पीछे प्राकृतिक कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी भूकंप की स्थिति है? मकान गिरने से भूमि का हिलना, रेलगाड़ी की धमकी से धमक से भूमि में कंपन, पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों की उथल पुथल से भूमि में कंपन, उपरोक्त सभी। तो यहाँ होगा पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों की उथल पुथल से भूमि में कंपन को ही भूकंप कहते हैं, भूकंप की स्थिति कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप किन कारणों से आ सकता है? तो विवर्तनिक विवर्तनिकी हलचल, ज्वालामुखी विस्फोट, अत्यधिक खनक या ये सभी। तो भूकंप इन सभी कारणों से आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 व 17 जून 2013 में भारत के किस राज्य को भयंकर प्राकृतिक आपदा का सामना करना पड़ा था? किस राज्य को? तो वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड। ये 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाढ़ से नष्ट होता है, बाढ़ से नष्ट होता है फसल, मकान, सड़कें और रेल मार्ग या ये सभी। तो बाढ़ से ये सभी नष्ट होते हैं। ये 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। बाढ़ से क्षति होती है मनुष्य, पालतू जानवरों की, मकान की, फसलों की या उपरोक्त सभी की। तो बाढ़ से इन सभी की क्षति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूखा आपदा का कारण है वन विनाश, भूमिगत जल का दोहन, नदी मार्गों में परिवर्तन या ये सभी। तो सूखा आपदा का ये सभी कारण है। ये 2014 में पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनामी का सबसे अधिक प्रभाव कहाँ होता है? ये 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। पहाड़ी क्षेत्रों में, तटवर्ती क्षेत्रों में, समुद्र के मध्यवर्ती क्षेत्रों में या मैदानी भागों में? तो सुनामी का सबसे अधिक प्रभाव तटवर्ती क्षेत्रों में होता है। ये 2013 का क्वेश्चन है। अकस्मात उत्पन्न होने वाली आपदा है तो भूस्खलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आग लगने का कारण है, ये 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। पानी, सूरज की किरण, कीचड़ या फिर ल, लरी पथ। तो आग लगने का क्या कारण है? लरी पथ, लघु पथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवार का लक्षण है, 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। परिवार का लक्षण है सदस्यों का एक संबंध से जुड़े होना, सदस्यों का एक ही गांव से जुड़े होना, सदस्यों का आपस में मित्र होना, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो परिवार का लक्षण है सदस्यों का एक संबंध से जुड़े होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकांकी परिवार में पाई जाती है दो पीढ़ियाँ, तीन पीढ़ियाँ, तीन से अधिक पीढ़ियाँ या इनमें से कोई नहीं। तो एकांकी परिवार में दो पीढ़ियाँ, दो, दो पीढ़ियाँ पाई जाती हैं। ये 2013 का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, एकांकी परिवार में केवल एक मत होता है, पति पत्नी के रिश्तेदार भी होते हैं, केवल पत्नी होती है, पति पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे होते हैं। यहाँ मध्य लिखा गया है, बच्चे होंगे। एकल एकांकी परिवार में कौन होता है? तो पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे होते हैं। ये 2008, 2011 और 2017 में पूछा गया है। किसी का कॉल आ रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त परिवार एक व्यक्ति होता है, पति पत्नी और उनके बच्चे होते हैं, कई पीढ़ियों के लोग एक साथ रहते हैं या उपरोक्त सभी। तो संयुक्त परिवार में कई पीढ़ियों के लोग एक साथ रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त परिवार की भावना बड़ी मजबूत है, यह कथन किसने दिया है? टीवी वॉटमोर ने, के एस कपाड़िया ने, डॉक्टर I P Desai ने या श्याम चरण दुबे ने? तो संयुक्त परिवार की भावना मजबूत है, यह कथन डॉक्टर आईपो देसाई ने दिया है।
ये 2010 में पूछे गए क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता संयुक्त परिवार की नहीं है? ये 2010 के क्वेश्चन है, तो कौन सी नहीं है? तो सामान्य विकास, सामान्य निवास तथा सामान्य रसोई घर, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और आत्मनिर्भरता के प्रोत्साहन के लिए अवसर, परिवार के सभी सदस्यों का अति धन एवं व्यवसाय होता है, पारिवारिक अधिकार और कर्तव्य होता है। तो इसका आंसर बी सही होगा। ये 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। विशेष संयुक्त परिवार की विशेषता नहीं है संयुक्त परिवार की, तो यही है, ये एकांकी परिवार की विशेषता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है नेक्स्ट है परिवार संरचना में होने वाले परिवर्तन है। संयुक्त परिवार का विघटन, परिवार का आकार छोटा होना, परिवार के पारस्परिक कार्यों में कमी या उपरोक्त सभी। तो पारिवारिक संरचना में होने वाले परिवर्तन है उपरोक्त सभी। ये 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है व्यक्तित्व की अवधारणा में निहित है या व्यक्तित्व के व्यक्ति के व्यक्तित्व की पहचान कैसे करेंगे? क्वेश्चन दोनों फॉर्म में पूछा जा सकता है। यदि यदि वायविक गुण हो, व्यक्ति के वाम गुण हो, की के आंतरिक बाह्य गुण हो, उपरिका में कोई नहीं, उपरोक्त में कोई नहीं, तो व्यक्ति के आंतरिक एवं बाह्य गुण हो। यहाँ थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है। व्यक्ति के आंतरिक एवं बाह्य गुण हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंश वन वंशानुक्रम किस रूप में व्यक्तित्व को प्रभावित करता है? लिंग निर्धारण, शारीरिक विशेषताएं, शैक्षिक प्रतिभा या ये सभी। तो इन सभी के लिए वंशानुक्रम व्यक्तित्व को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल्यावस्था मानी जाती है एक से छः वर्ष, छः से बारह वर्ष, तेरह से अठारह वर्ष या इनमें से कोई नहीं। तो बाल्यावस्था छः से बारह वर्ष को मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्ति के व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक हैं माता पिता का प्रभाव, स्कूल का प्रभाव, परिवार का प्रभाव। तो ये सभी हैं व्यक्ति के व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाल विवाह वर्जित है क्योंकि बालिका शारीरिक रूप से परिपक्व नहीं होती, ऐसी सरकारी नियम नहीं है, लड़का कोई रोजगार नहीं करता, उपरोक्त सभी। तो बाल विवाह वर्जित है ऐसा सरकारी नियम नहीं है और बालिका शारीरिक रूप से भी परिपक्व नहीं होती। ये 2005 और 2010 दोनों में पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विवाह का दोष नहीं है, जनसंख्या वृद्धि, निर्वहन संतान, व्यक्तित्व विकास में बाधक या वैवाहिक समायोजन में सहायक। तो बाल विवाह में दोष नहीं है, वैवाहिक समायोजन में सहायक। ये 2018 का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम आयु में बालिका का विवाह कर देने पर बालिका के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है, माता पिता का माता पिता का कम हो जाता है, कम दहे माता पिता कम दहेज में विवाह कर लेते हैं, कम दहेज देना पड़ता है, उनकी पढ़ाई पर खर्च नहीं करना पड़ता। तो बालिका के स्वास्थ्य को खतरा रहता है बाल विवाह, बालिका का विवाह कम आयु में करने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विवाह को समाप्त करने के उपाय हैं अधिक से अधिक शिक्षा का प्रसार, कानून व्यवस्था, बाल विवाह विरोधी व्यापक प्रभाव या उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी इसके आंसर होंगे। ये 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विवाह के उन्नतन हेतु आवश्यक है दहेज प्रथा का विरोध, जन जागरूकता, शिक्षा का प्रसार, ये सभी। तो ये सभी होंगे। ये 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, ये सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाह का शाब्दिक अर्थ है वधु को वधु को घर के, वर के घर ले जाना, वर को वधु के घर जाना, ए और वी दोनों या इनमें से कोई नहीं। थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है। तो विवाह का शाब्दिक अर्थ है वधु को वर के घर जाना। नेक्स्ट है, विवाह की विशेषता में शामिल है आर्थिक सहयोग, वैध संतानोत्पत्ति का माध्यम, धार, धार्मिक एवं सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर विवाह का आशय है अपने समूह में विवाह करना, समूह से बाहर विवाह करना, गांव की सीमा से बाहर विवाह करना या जमरों में से कोई नहीं या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ए आंसर होगा अंतर्विवाह, अपने समूह में विवाह करना। नेक्स्ट है, गोत्र शब्द के अर्थ है गौसता, माँ के घर का, पिता के घर का या ये सभी। तो गोत्र शब्द का अर्थ है, गोत्र शब्द का अर्थ है ये सभी।
गोत्र शब्द का अर्थ है ये सभी। एक बार आप लोग इस क्वेश्चन को खुद भी चेकआउट कर लीजिएगा, थोड़े टाइपिंग मिस्टेक हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा सपिंड बहिर्विवाह को मान्यता प्रदान की गई? अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे पचपन, अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, अधिनियम उन्नीस सौ चौवन, अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ। एक को एक को हटा देते हैं। निम्न में से किस अधिनियम के द्वारा सपिंड बहिर्विवाह को मान्यता प्रदान की गई? तो अधिनियम 1955 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुलोम विवाह में लड़का किस कुल से संबंध रखता है? उच्च, निम्न, उच्च या निम्न में से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो अनुलोम विवाह में लड़का उच्च कुल से संबंध रखता है, यहाँ पे लड़का होगा और यहाँ किस और यहाँ पे कुल। थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है, इतने ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं, हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विवाह निरोध अधिनियम कब पारित किया गया? अठारह सौ छियानवे में, अठारह सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ तीस में। तो बाल विवाह निरोध अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में पारित किया गया। किस एक्ट के तहत पारित किया गया आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए थे इस बार टीजीटी में। संस्था है, अब इनमें से कौन एक संस्था है? जन, विवाह, समाज एवं जाति। तो कौन सी एक संस्था है? तो वो है विवाह, विवाह एक संस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैवाहिक समायोजन के तत्व है सहयोग, संस्था या पर्यावरण। तो वैवाहिक समायोजन के तत्व है सहयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहयोग सामाजिक एवं डैश समायोजन है, गुणों का आर्थिक, लैंगिक या पारिवारिक। तो सहयोग सामाजिक एवं लैंगिक समायोजन का समायोजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पति पत्नी के बीच असामंजस्य के कारण है सहयोगात्मक असंतुलन, आर्थिक अभाव, संयुक्त परिवार या ये सभी। तो ये सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दहेज में दहेज को क्या कहते हैं? दहेज, वर्ण दक्षिणा, सौगात या दान। दहेज को क्या कहते हैं? तो दहेज को दहेज ही कहेंगे ना। दहेज को इसमें क्या कहते हैं? दहेज को जहेज कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दहेज वह धन है, वस्तु अथवा संपत्ति है जो एक स्त्री विवाह के समय पति के लिए लाती है। विवाह की यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? चार्ल्स विनिफ, मैक्स रेडिन, वेट शब्दकोश या इनमें से कोई नहीं। तो वेस्टर शब्दकोश के द्वारा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक कारण दहेज प्रथा का नहीं है? अंतर्विवाह, महँगी सीधा प्रणाली, अनुलोम विवाह या शिक्षा का प्रसार। तो शिक्षा का प्रसार नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दहेज प्रथा के उन्मूलन के उपायों में शामिल है शिक्षा का प्रसार, कानून के प्रति जागरूकता या पानमत तैयार करना। ये सभी, यहाँ पानमत नहीं होगा, कुछ और होगा, बट टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषमता के आशय है, विषमता का आशय है जीवन स्तर एवं जीवन शैली में विभिन्नता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विषमता की उत्पत्ति के विषय में प्रचलित व्याख्याओं में शामिल है प्राकृतिक विभेद, सम विभाजन एवं वर्ग निर्माण, प्रक्रियात्मक आवश्यकता या ये सभी। तो सामाजिक विषमता में ये सभी शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विषमता के कारणों में सम्मिलित नहीं है? अर्जित आय, व्यवसाय, जन्म जाति एवं प्रजाति या बटाईदार। बटाईदार आप लोग समझते हैं, वो जो गांव में खेतों को दे दिया जाता है फसल किसी और को कृषि करने के लिए, फिर जब वो कृषि हो जाती है तो उसमें से जिसका खेत रहता है वो आधा हिस्सा ले लेता है और जिसने फसल की बुआई की है वो आधा हिस्सा ले लेता है। इसी को बटाई कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस तरह की समग्र व्यवस्था पाई जाती है? तो समूह समाज व्यवस्था, द समाज व्यवस्था, अर्धवुली समाज व्यवस्था या इनमें से कोई नहीं। बंदोबस्ती समाज व्यवस्था, इसमें भी टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। आज क्वेश्चन कुछ ज़्यादा कलेक्ट करने के चक्कर में कुछ मिस्टेक भी हो गया है। समाज विच्छेदन का तात्पर्य है संज्ञा टूट जाना, संबंधों में अलगाव, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं, तो ए और बी दोनों होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विभेदन के कारणों में सम्मिलित है जातिवाद, जनसंख्या वृद्धि, सामाजिक कुरीतियाँ या ये सभी, तो ये सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु के शारीरिक क्रिया का प्रथम परिरक्षण है वमन, दस्त, रुदन या हंसना। तो शिशु के शारीरिक क्रिया का प्रथम परिरक्षण रुदन है, रुदन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु जन्म के समय, शिशु का जन्म के समय भार होता है लगभग पाँच से सात पाउंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माँ का दूध शिशु के लिए उपयोगी है क्योंकि इसमें रोगों से लड़ने की क्षमता होती है, इसमें सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं, यह शीघ्रता से पच जाता है। उपरोक्त सभी 2018 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु के किस अवस्था में स्तन त्याग करना चाहिए? तो पाँच से सात माह, छः से नौ माह, आठ से नौ माह या चार से पाँच माह। तो छः से नौ माह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध के अतिरिक्त अन्य संपूरक आहार शिशु की किस आयु में शुरू होता है? दो माह, छः माह, एक वर्ष या दो वर्ष? तो छः माह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु में अस्थायी दांत दूध के दांतों की संख्या होती है तो बीस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु में लघु पाचक व्याधि है अतिसार, घेंघा, खसरा या ज्वर? तो अतिसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु के संगठन है भारतीय Red Cross Society, UNICEF, Kasturba Gandhi Trust या ये सभी? तो ये सभी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? 1945, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ चौवालीस। तो 1946 में हुई थी। ये 2005 और 2016 दोनों में पूछा गया क्वेश्चन है। यूनिसेफ का मुख्यालय स्थित है पेरिस, न्यूयॉर्क, टोक्यो या हैंग? तो यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ का कार्य है वन्य जीवों की सुरक्षा, माता एवं शिशुओं के स्वास्थ्य की रक्षा करना, सैनिकों की सुरक्षा करना या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो माता एवं शिशुओं के स्वास्थ्य की रक्षा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय स्थित है दिल्ली, कोलकाता, मुंबई या हैदराबाद? तो दिल्ली में है विश्व विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय। आप नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान भारत सरकार के किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्यरत है? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, युवा मामले का मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार के किस मंत्रालय के अंतर्गत है? तो आंसर इसी में बता दिया गया है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा बता, भारत सरकार के मंत्रालय के अंतर्गत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में, भारत में विश्व संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय है दिल्ली, ये तो हो चुका है, दिल्ली में है।
ये भी हो गया है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, बाल विकास संस्थान एवं जन सहयोग के कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकीकृत बाल विकास योजना का लक्ष्य है छः वर्षों तक बच्चों का पोषण करना, गर्भवती महिलाओं का उत्तम स्वास्थ्य, स्तनपान कराने वाली माताओं एवं शिशु माताओं का पोषण, उपरोक्त सभी होंगे। नेक्स्ट है, जनसंख्या विस्फोट के कारण है, तो जनसंख्या विस्फोट का अशिक्षा कारण है। ये 2012, 8 और 13 तीनों में पूछा गया है। जनसंख्या विस्फोट के क्या परिणाम है? अशिक्षा, खराब स्वास्थ्य, विकास के साधनों में कमी या उपरोक्त में से सभी। तो यहाँ उपरोक्त सभी होगा। ये 2008 में पूछा गया है। जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, तो जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को मनाया जाता है। ये 2014 में पूछा गया है। परिवार नियोजन द्वारा किस समस्या का समाधान हो सकता है? तो जनसंख्या नियंत्रण, देश के विकास में वृद्धि, माता और शिशु की मृत्यु में कमी, तो उपरोक्त सभी। तो यहाँ उपरोक्त सभी होगा। ये 2014 और 18 दोनों में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज के वीडियो का। परिवार नियोजन कार्यक्रम सफल क्यों नहीं हो पाते हैं? 2014 में पूछा गया है। यौन शिक्षा की कमी, निर्धनता के कारण, अज्ञानता के कारण या फिर ये सभी, तो इन सभी के कारण। नेक्स्ट, ये लास्ट क्वेश्चन था और ये मोटिवेशनल लाइन है जो आपको मोटिवेट करता है। आप करते कुछ और हैं, बोलते कुछ और हैं, दिखाते कुछ और हैं, सोचते कुछ और हैं, लेकिन आपकी हकीकत कुछ और है। इतने सारे चेहरे लेकर ज़िंदगी में खुशी और असफलता की तलाश तो क्या उम्मीद भी मत करना। <laughs> चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है, तो मुझे मोटिवेट करते रहिए। Thanks for watching.